तो आज हम लोग रोप्स एंड नॉट्स के बारे में सिखेंगे, ओकी? रोप्स एंड नॉट्स अभी रोप्स हैने की रस्सी, जो कि फायर फैटिंग में बहुत एहम चीजह है और रस्सी से जो हम यूज करते हैं उसको पे जो गाथ मारते हैं उसका उपर अलग अलग तरीके के, तो उसे नॉट्स कहा जाता है तो यह ropes and knots, fire fighting का एक बहुत एहम चीज है, important चीज है, तो इसके अंदर जो ropes बनता है, वो कोई, मतलब उसके अंदर material, कुछ natural materials होते हैं, कोई artificial materials दोनों के mix से बनाया जाता है, आजकल के जो ropes हैं, और वो fireproof material से बनता है, उसका strength बहुत powerful होता है, जैनकि बहुत वजंदार चीजों को भी उपर नेचे ले जाने की में काम में आता है, okay, अभी हम जो knots हैं, वो हम लोग इसलिए बानते हैं कि कोई भी चीज जैसे उपकरन एक gas cylinder है, या कोई एक breech है, या आपका suction pump है, तो इन सब चीजों को आसानी से आप उपर ले जा सकते हैं, या नीचे की तरफ उतार सकते हैं, यह सब चीजों के लिए इस तरह के अलग अलग तरीके के gaart बानने पड़ते हैं, तो हम आज उसके उपर उस subject पे हम सद्यान देंगे, तो कुछ gaart है, जो मैं आप लोगों से share करता हूँ, जो कि fire fighting में normally use करते हैं, तो पहला है, हाफ हिच नॉट, क्या है, इसका ना, हाफ हिच नॉट, तो यह जो नॉट है, यह इसलिए use करते हैं, कि जो पहले से जो gaart बांदी हुई है, वो gaart को और मजबूती देने के लिए, यह हाफ हिच नॉट का use किया जाता है, दूसरा, thumb knot, thumb knot या overhand knot बोलते इसको, या हम क्या बोलते इसको, thumb knot या overhand knot, वो जो रसी होती है, वो रसी के जो corners होते हैं, यानि कि उसके जो edge होता है, knot, okay, तीसरा, reef knot, यह तो मुझे लगता आप उन्हें सुना होगा, बहुत common knot है, इसको doctor knot भी कहते है, doctor's knot, तो यह जो knot है, इसमें कैसा है, कि जो दो रसी है, और दो समन रसी है, इन दोनों को जोडने के लिए, इसको पक्का जोडने के लिए, यह reef knot का उपयोग किया जाता है, okay, क्लो, hitch knot, okay, अभी क्लो, hitch knot, क्लो, hitch knot जो होए, वो जो गोल, आकार के जो भी वस्तू है, उसे बानने के लिए, उसको proper grip मिलने के लिए, उसे properly बानने के लिए, मतलब इसका यूज किया जाता है, तो उसके अंदर, जैसे कि suction pump है, गोल है, पर गोल है, जो कि branch आता है, गोल है, जो कि ब्रांच आता है, गोल है, जो गोल आकार के जो भी चीजे, इन चीजों को बान्द के ऊपर निचे उतारने के लिए, इसको काम में ले आयाता है, तो यह जो हिच, जो क्लो हिच जो है, इस तरह के मतलब दोती और भी जो है, जो कि गोल आकार के जो को बान्द जाता है, तो उसके अंदर जैसे कि rolling हिच भी होता है, उसके अंदर आता है rolling हिच, हिच नॉट, rolling हिच नॉट, यह भी मतलब इसी तरह के नॉट है, जो कि गोल आकार के चुजों पर बान्द जाता है, फिर रहता है round turn half हिच, वो भी similar kind of thing है, तो हम उसका भी नाव बिखते हैं, round turn half hitch, यह round turn half hitch है, यह भी मतलब उसका काम यही है, गोल आकार के चीजों को बान्दना, अच्छी तरह से उपर ले जाना, और नीचे यह करना, फिर जो सात्वा है, वो है single sheet bend, यह जो single sheet bend है, यह जो knot है, इससे इसमें, यह अलग-अलग दो तरीके के, या दो size के rope स्वंगे, जो रस्य होगा, उनको एक दूसरे से मजबूत इसे बान्दने के लिए single sheet bend का use किया जाता है, ओके, फिर आठवा है, timber hitch, यह जो timber hitch है, timber hitch यानि कि बड़े सामान, वजन्दार सामानों को उपर ले जाने के लिए, timber hitch knot बाना जाता है, ओके, अभी, अभी, बोलाइन, बोलाइन नॉट है, जो बोलाइन नॉट होता है, यह एक लूप है, जो कि कमर में बान्दा जाता है, और जिसके साथ जो बी-ए इंस्ट्रूमेंट होता है, सेट होता है, जो कि breathing apparatus उसके साथ बान्दा जाता है, जब फायर में अंदर जाते है, तो एक दूसरे से connected, बोलाइन, बोलाइन जो नॉट बान्दा जाता है, उसको, उसको एक लूप टाइप आता है, अभी, जो अभी है, दस्वा, चेर नॉट चेर नॉट यह बहुत इंपर्टन नॉट है, यह rescue नॉट है, rescue नॉट है, rescue यह नहीं कि किसी व्यक्ति को बचा के, बचाने वाला जो नॉट है, उसमें क्या करते हैं, कि इसमें दो मतलब loops होता है, उसमें आप एक दूसरे को, एक व्यक्ति को उपर से नीचे आप यह करके नीचे उतार सकते हैं, यह इस नॉट की खासियत है, तो नॉट हम लोग ने, कुछ नॉट हम लोग ने देखा है, तो यह सब नॉट है नॉर्मली, जो कि fire fighting में यूज़ करते हैं, और नॉट का fire fighting में बहुत importance है, तो मुझे लगता है यह आपको help out नॉट है,